नमस्कार, मैं Avinash Ranjan Gupta आप सभी का अपने चैनल पर हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। आज के इस वीडियो में हम लोग hindi vyakakaran के अंतर्गत आने वाला एक अध्याय, जिसे हम लोग कारक और अंग्रेजी में केस कहते हैं, उसके एक परसर्ग पर के प्रयोग की संपूर्ण जानकारी प्राप्त करेंगे। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। पर परसर्ग, देखिए व्याकरणिक दृष्टि से पर और में का प्रयोग अधिकरण कारक के लिए होता है। वाक्य में जब क्रिया के स्थान का बोध होता है तब वहाँ अधिकरण कारक, जिसे हम लोग लोकेटिव केस कहते हैं अंग्रेजी में, कहलाता है। जैसे में, पर, के ऊपर, के अंदर, के बीच, के मध्य, के भीतर इत्यादि। इसके उदाहरण देख लेते हैं। पिताजी घर पर है, छत के ऊपर चले जाओ या छत पर चले जाओ। तो यहाँ हम लोग इतनी जानकारी तो प्राप्त कर ले रहे हैं कि पर और में एक तरीके का प्रीपोजिशन है जो वाक्य में प्रयुक्त होने पर हमें क्रिया के लोकेशन का पता चल जाता है, क्रिया के स्थान का पता चलता है, इसीलिए इसे अंग्रेजी में लोकेटिव केस कहते हैं। इस वीडियो में हम लोग मुख्य रूप से पर के प्रयोग पर ही विचार करेंगे। पर के कई अर्थ, देखिए हिंदी में पर कई हैं। जैसे एक पर का मतलब होता है पंख, जैसे चींटी के पर निकल आए हैं, तो यहाँ पर का मतलब हुआ पंख। पर का मतलब लेकिन भी होता है। मैं तुम्हारा काम कर दूंगा पर मुझे हॉकी मैच के तीन टिकट चाहिए, अर्थात लेकिन के संदर्भ में। पर का संदर्भ के बाद, जैसे उस पर भी यह तुर्रा कि मैं आलसी हूँ, अर्थात उस पर भी यह कमेंट, इतना काम करने के बाद भी यह कमेंट कि मैं आलसी हूँ। और एक अर्थ होता है वह सवार घोड़े पर है। यहाँ पर कहने का मतलब है यहाँ पर अधिकरण कारक का चिन्ह है जो प्रायः ऊपर का अर्थ देता है, लेकिन हमेशा नहीं। कैसे? वह घर पर है, यहाँ के ऊपर का भाव नहीं बल्कि घर पर मौजूद होने का भाव है। वह व्यक्ति घर के भीतर भी हो सकता है, बाहर भी हो सकता है या आसपास भी हो सकता है। तो यहाँ पर हम लोग ये तो जान पा रहे हैं कि पर के कई अर्थ हैं, एक पंख के सेंस में, एक लेकिन के सेंस में, एक के बाद के सेंस में। लेकिन हमारा मैटर ऑफ कंसर्न है ये सवार घोड़े पर है, यहाँ तो के ऊपर के सेंस में आ रहा है, लेकिन वह घर पर है, इसमें के ऊपर के सेंस में नहीं बल्कि घर के आसपास है। अच्छा, अब हम लोग आ जाते हैं अगले बिंदु की तरफ, जिसमें पर परसर्ग के प्रयोग में होने वाली भूलें जो हम लोग कर बैठते हैं उस पर विचार है। देखिए पय, पय उच्चारण ब्रज क्षेत्र के लोग प्रायः पर के स्थान पर पय बोलते हैं। यह औच्चारणिक गलती है, अर्थात ये जो है प्रोनाउंसिएशन से रिलेटेड गलती या त्रुटि है। जैसे वह घोड़े पे आ रहा है, होना क्या चाहिए, वह घोड़े पर आ रहा है। चूँकि ब्रज के लोग पर की जगह पै का प्रयोग करते हैं। हम तुम पे इल्ज़ाम नहीं लगा रहे हैं, होना क्या चाहिए, मैं तुम पर इल्ज़ाम नहीं लगा रहा हूँ या हम तुम पर इल्ज़ाम नहीं लगा रहे हैं, लेकिन यहाँ पै का प्रयोग कर देते हैं। इसी प्रकार इस पर इतना गुस्सा होने की क्या बात है, अर्थात होना चाहिए सही या मानक रूप, इस पर इतना गुस्सा होने की क्या बात है। और एक उदाहरण लीजिए जो काव्य की पंक्तियों से जुड़ा हुआ है। सिंधु तरो उनको बनरा तुस पे धनुरेख गई न तरी, बांधेई बांधत सो बंधयो उन बारिधि बांधी के बाट करी। देखिए ये आचार्य केशव दास जो हैं, आचार्य केशव, उनकी रामचंद्रिका से उद्धृत ये पंक्तियां हैं और इसमें कहा गया है कि बानरों ने तो सिंधु को बांधकर उस पर पुल बना दिया है और तुमसे एक धनुष की रेखा भी पार ना की गई। अर्थात अंगद कहते हैं रावण को कि बानरों ने समुद्र पर बांध बना दिया और तुम कितने साहसी हो, कितने वीर हो कि एक लक्ष्मण रेखा को तुम पार ना कर सके, और समुद्र जो कोई बांध नहीं सकता है, समुद्र को बांध कर उन्होंने रास्ता बना लिया। अब देखिए कहीं कहीं पर हम लोग देखेंगे के पास के स्थान पर पै का प्रयोग, यह अशुद्धि भी ब्रज प्रदेश के लोग ही करते हैं। कैसे? देखिए, मुझ पे पैसे नहीं हैं, अर्थात मेरे पास पैसे नहीं हैं, लेकिन अगर उत्तर प्रदेश में व्रज, बरसाने और मथुरा के आसपास के लोग पै का प्रयोग कर देते हैं, जैसे मेरे पास पैसे नहीं हैं। इतिहास की कॉपियाँ तो डॉक्टर शर्मा पै है, अर्थात होना चाहिए इतिहास की कॉपियाँ तो डॉक्टर शर्मा के पास हैं, लेकिन बोल देते हैं पै है। आलोचना किस पर है, नॉर्मल लोग समझ जाएंगे कि आलोचना किस पर है, लेकिन इसका मतलब है आलोचना किसके पास है। से के स्थान पर पै का प्रयोग, यह गलती भी ब्रज प्रदेश में ही मिलती है। लोग प्रायः बोलते हैं उन पे तो चला नहीं जाता, होना चाहिए उनसे तो चला नहीं जाता। तो ये कॉमन गलतियाँ स्पेशली दो तीन शहरों से जुड़ी हुई है उत्तर प्रदेश के। पर का अनावश्यक प्रयोग, कुछ लोग पर का अनावश्यक प्रयोग करते हैं, जैसे वह कहाँ पर है, वस्तुतः कहाँ पर्याप्त है, कहाँ पर की आवश्यकता नहीं। अगर हम लोग कह देंगे कि वह कहाँ है, सिर्फ अगर हम लोग इतना लिखेंगे वह कहाँ है सफिशिएंट है, लेकिन फिर भी हम लोग पर का अनावश्यक प्रयोग करते हुए यहाँ पर वह कहाँ पर है कह देते हैं, जो कि सही नहीं है। ऐसे ही यद्यपि स्थान और जगह पर्याय हैं, एक दूसरे के सिनोनिम्स हैं, किंतु कई प्रयोगों में स्थान के साथ पर लगता है किंतु जगह के साथ नहीं। जैसे ताजमहल किस स्थान पर है, ये करेक्ट है। ताजमहल किस जगह है, ये भी करेक्ट है। लेकिन कुछ लोग क्या कर देते हैं, लिख देंगे ताजमहल किस जगह पर है, ताजमहल किस जगह पर है, ये हो जाएगा फिर गलत। जगह के साथ स्थान के सादृश्य पर पर का प्रयोग अनावश्यक है। जैसे लड़का किस जगह पर है, या हम लोग यहाँ लिख देते हैं ताजमहल किस जगह पर है, तो ये न्याय संगत नहीं है। हाँ, कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि कोई पत्रकार होते हैं और वो कहते हैं ठीक इसी जगह पर कल रात एक बहुत बड़ी दुर्घटना हुई थी। चीज़ों को स्पेसिफाई करने के लिए जगह के साथ पर लगा देते हैं, लेकिन अगर वो ऐसा भी कहेंगे कल ठीक इसी जगह एक भीषण दुर्घटना या एक खतरनाक दुर्घटना घटी थी, तो व्याकरणिक दृष्टि से ये ज़्यादा सही होगा। पर का लोप, कभी-कभी लोग पर का व्यर्थ में लोप कर देते हैं। जैसे मोहन घर में है, अर्थात इसका मतलब हुआ मोहन घर के भीतर है। मोहन घर पर है, इसका मतलब हुआ घर पर उपस्थित है, लेकिन एग्जैक्ट घर पर ही है या घर के भीतर है या घर के बाहर है या घर के आसपास है, इसका सेंस आता है। मोहन घर है, लोग पर को ही यहाँ छोड़ दिए, जो कि गलत है। ये जो तीसरा प्रयोग है अमानक है। होना क्या चाहिए, मोहन कहाँ है। प्रश्न के उत्तर में लोग प्राय ऐसा कहे जाते हैं कि मोहन घर है, लेकिन मानक रूप वाला उत्तर होगा मोहन घर पर है। उसी प्रकार एक और गलती हम लोग देखते हैं जो है क्रम की शुद्धि। ठीक है, एक एग्जाम्पल देखिए, तुम्हारी छत जो चू रही है पर सीमेंट लगाने की ज़रूरत है। इसमें क्या गलती है, देखिए सही वाला पहले देख लीजिए। होना चाहिए तुम्हारी छत पर जो चू रही है सीमेंट लगाने की ज़रूरत है। देखिए इसमें एक चीज़ समझिए, ये संपूर्ण को अगर हम लोग कंसिडर करें तो ये वाक्य कहलाएगा, और इस अल्प विराम जिसे अंग्रेजी में कॉमा कहते हैं उसके बाद अगर हम लोग केवल इतने को ले तो ये कहलाएगा उपवाक्य। और किसी भी उपवाक्य की शुरुआत पर से नहीं होती, इस दृष्टि से ये गलत हो जाएगा। सही होगा तुम्हारी छत पर जो चू रही है सीमेंट लगाने की ज़रूरत है।
ये होगा सही। तो इस तरीके से हम लोगों ने पर परसर्ग का प्रयोग, पर परसर्ग की आवश्यकता और व्याकरणिक दृष्टि से पर परसर्ग के महत्व पर विशेष रूप से अध्ययन किया। उम्मीद करता हूँ आपको मेरा ये वीडियो ज़रूर अच्छा और इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। हम पुनः मिलेंगे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।